अगर आपको मात्र अस्सी हज़ार रुपये में Bike मिल रही है तो नब्बे हज़ार रुपये खर्च करना क्यों? मैं बात कर रहा हूँ हीरो की HF deluxe और Splendor Plus की। चलिए इन दोनों बाइकों को कंपेयर करते हैं, लेकिन उससे पहले प्राइस तो जान लो। हीरो की HF deluxe की लगभग ऑन रोड प्राइस है पचासी हज़ार रुपये। वहीं अगर स्प्लेंडर की लगभग ऑन रोड प्राइस की बात करें तो लगभग पंचानबे हज़ार रुपये है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमारे इस channel Rahul versus Mintu bike channel को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। चलिए शुरू करते हैं। मॉडल और डिज़ाइन दोनों को अच्छा है, लेकिन HF deluxe का थोड़ा सा पेट्रोल टैंक मस्कुलर लगाया गया है। स्प्लेंडर का भी अच्छा है, लेकिन स्प्लेंडर से थोड़ा सा ज़्यादा मस्कुलर लगता है HF deluxe का। और अब बात करेंगे इन इस दोनों बाइकों की फ्रंट से, तो स्प्लेंडर थोड़ी सी हेडलाइट पतली लगती है HF deluxe के मुकाबले। और अगर लाइट की बात करें तो HF deluxe में स्प्लेंडर से ज़्यादा लाइट मिलेगी। और अगर रियर लुक की बात करें तो इस साइलेंसर दोनों में सेम लगाया गया है और और बैक लाइट का डिज़ाइन अलग अलग है। ग्रैब रेल भी अलग हैं, उसमें स्टील का लगाया गया है और HF deluxe में एल्युमिनियम का लगाया गया है। और अगर लेफ़्ट साइड की बात करें तो इसमें स्प्लेंडर में मेटल की चैन कवर मिलती है और HF deluxe में फाइबर की चैन कवर मिल जाती है। दोनों बाइकों में टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिल जाता है। और अगर बात करें मडगार्ड की तो मडगार्ड में दोनों में रिफ्लेक्टर मिल जाता है। और अगर बात करें ब्रेकिंग की तो दोनों ही बाइकों में कॉम्बो ब्रेक का सिस्टम 130 mm ड्रम ब्रेक के साथ मिल जाता है। वहीं अगर टायर साइज की बात करें तो अस्सी सौ अट्ठारह का ट्यूबलेस टायर दोनों ही बाइकों में मिल जाएगा। और दोनों के ब्रेक पैडल की बात करें तो सेम डिज़ाइन में मिल जाता है। और अगर पीछे की सस्पेंशन की बात करें तो दोनों में ही फाइव पॉइंट एडजस्टेबल सस्पेंशन मिल जाता है। अगर रेयर टायर साइज की बात करें तो दो पचहत्तर अट्ठारह का टायर इसमें लगाया गया है अट्ठारह इंच एलॉय व्हील के साथ। वहीं अगर इसके माइलेज की बात करें तो दोनों ही बाइकों में पैंसठ से सत्तर की लगभग माइलेज मिल जाएगी। अगर मैं मीटर की बात करूं तो HF deluxe में एनालॉग मीटर लगाया गया है और स्प्लेंडर में डिजिटल मीटर आपको मिल जाता है।
वहीं चार्जिंग की सुविधा सिर्फ आपको स्प्लेंडर में ही मिल पाएगी, HF deluxe में नहीं मिल पाएगी। और अगर हम वहीं इंजन को कंपेयर करें तो सत्तानवे दशमलव दो सीसी का इंजन दोनों ही बाइकों में लगाया गया है, जिसकी मैक्सिमम पावर है सात दशमलव इक्यानवे एच पी की आठ हज़ार आर पी एम पर। मैक्सिमम टॉर्क है आठ दशमलव पाँच न्यूटन मीटर की छः हज़ार आर पी एम पर। सीट हाइट की बात करें तो आठ सौ पाँच एम एम दोनों ही बाइकों में सीट हाइट मिल जाएगी। और ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो एक सौ पैंसठ एम एम मिल जाएगा। अगर इसके वज़न की बात करें तो एक सौ नौ किलोग्राम दोनों ही बाइकों में आपको वज़न मिल जाएगा। तो अब बारी आती है भाई रिजल्ट की। तो स्प्लेंडर की रीसेल वैल्यू ज़्यादा है HF deluxe के मुकाबले, जबकि इंटरनली कोई पार्ट चेंज नहीं है, सारी चीज़ें सेम लगाई गई हैं। तो और इसमें दस हज़ार रुपये का अंतर है स्प्लेंडर और HF deluxe में। तो आप देख लें आपकी आपको कौन सी पसंद आ रही है। अगर आपके पास दस हज़ार रुपये ज़्यादा हैं तो आप स्प्लेंडर की तरफ जा सकते हैं, अगर आपके पास दस हज़ार रुपये कम हैं तो आप HF deluxe की तरफ जा सकते हैं। तो आपको वीडियो कैसी लगी? वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो हमारे इस channel Rahul versus Mintu bike channel को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, लाइक शेयर भी कर दें। धन्यवाद।